किसान साथियों नमस्कार। अगर दोस्तों आपको कम समय में ज्यादा मुनाफा कमाना हो तो किसानों के पास सबसे अच्छा विकल्प होता है मूंग की फसल का चयन करना। अब ऐसे में दोस्तों मूंग का उत्पादन तो आपको मिलेगा ही, उत्पादन के साथ जो आपकी फसल बच जाती है अब उसको क्या करें दोस्तों, खेत में जुताई करके वो आपके खाद का काम करता है और जो अगली आप क्रॉप लेना चाहते हैं उसके लिए वो ग्रीन मैन्योर का काम करता है और आपका उत्पादन और खाद की मात्रा है वो भी बचता है। तो यानी आम के आम और गुठलियों के भी दाम। अब इस चीज में सबसे बड़ा आपका ये सवाल आएगा दोस्तों कि हम मूंग की कौन सी किस्म का चुनाव करें जो आपका अच्छा उत्पादन भी दे और आपको मुनाफा भी अच्छा दे। तो दोस्तों आज की Video में हम लोग बात करने वाले हैं स्टार एग्री seeds का स्टार 444 मूंग किस्म के बारे में। इस किस्म की क्या विशेषता है, किसान भाई इसको क्यों पसंद करें, कौन कौन से राज्यों में इसको लगा सकते हैं, क्या उत्पादन रहेगा, सारी बातें आज के इस Video में हम लोग पूरा कवर अप करेंगे दोस्तों। और किसानों की रिव्यू भी जानेंगे कि बीते हुए वर्ष में किसान भाई लगाए हैं उनका क्या फीडबैक है, क्या उनका ओपिनियन है, उनको क्या कठिनाई देखने को मिली और आ, क्या उनको उत्पादन मिला। तो किसान भाइयों चलते हैं Video की ओर। मैं हूं आपका किसान मित्र अनूप धवन और आप देख रहे हैं HelloFarmer यूट्यूब चैनल। किसान भाइयों चैनल पर नए हैं, Video पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। सबसे पहला सवाल आएगा किसान भाइयों के लिए कि मूंग की बुआई का सही समय क्या है। दोस्तों आपको भी पता है कि मूंग की बुआई सबसे ज्यादा किसान भाई जो करते हैं वो फरवरी और मार्च के महीने में करते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी किसान भाई होते हैं जो बरसात के समय का इंतजार करते हैं, यानी कि वो जून जुलाई के महीने में इसकी बुआई करते हैं। तो इन दोनों समय के लिए किसान भाइयों जो आपका स्टार 444 किस्म है वो बेहतरीन है। इन दोनों समय में चाहे फरवरी के महीने में बुआई करें चाहे जून जुलाई के महीने में बुआई करें, इन दोनों समय के लिए आपका बेहतरीन ये किस्म है। इस किस्म की दोस्तों अन्य विशेषता के बारे में हम लोग बात करते हैं तो देखिए, जैसे कि आप जब भी बुआई करते हैं मूंग की, तो दोस्तों मूंग की बुआई में सबसे ज्यादा और मूंग की फसल में सबसे बड़ी जो समस्या होती है दोस्तों वो येलो मोज़ेक वायरस की होती है। यानी कि जब इसकी जो पत्तियां होती है वो पूरी तरह से पीली पड़ जाती है और पूरी तरह से आपके पौधे ग्रसित हो जाते हैं। यानी कि दोस्तों जो ये गंभीर समस्या है वो आपको इस किस्म में मिलने वाली नहीं है। और दोस्तों जब भी आप मूंग की मूंग लेके आते हैं बिजाई करने के लिए तो घर पे लाके सबसे पहले आप बीज उपचार करते हैं, लेकिन स्टार एग्री 444 की जो किस्म है दोस्तों ये पूर्णतः बीज उपचारित आता है, बीज उपचार होके आता है। अब बीज उपचार से आपको फायदा क्या है, जब कंपनियां बीज उपचार करके देती हैं तो इसमें आपको सबसे अच्छा तो इसका सीड जर्मिनेशन मिलता है, यानी कि ज्यादा से ज्यादा बीज आपका अंकुरण होगा, जर्मिनेशन रेट आपका हाई होगा और आपकी जो जड़ों का विकास है, पौधे की जड़ों का विकास है बहुत बढ़िया होगा किसान भाइयों। साथ ही साथ दोस्तों इसका जो बढ़वार होता है, बढ़वार बहुत अच्छा होता है। अब इसके हम फ्लावरिंग और फलियों के बारे में बात करें तो फ्लावरिंग और फलियां दोस्तों एक साथ और एक बराबर आती है किसान भाइयों। इसकी अगर फलियों की बात कर लो दोस्तों तो फलियों की दूसरे किस्म के कंपेयर में दोस्तों इसके फलियों की जो लंबाई होती है अधिक होती है और प्रति फलियों में दाने की अगर बात करूँ दोस्तों तो 12 से 14 दाने प्रति फलियों पाए जाते हैं, जो कि दोस्तों आप समझ सकते हैं कि जब फलियां ज्यादा पाई जा रही है तो इसका उत्पादन स्वाभाविक सी बात है किसान भाइयों ज्यादा होगा, जिससे कि आपको मुनाफा ज्यादा होगा। अगर प्रति गुच्छे की बात करूँ तो प्रति गुच्छे आपकी ज्यादा फलियां पाई जाती हैं, फिर से वही बात है, ज्यादा फलियां प्रति गुच्छे में ज्यादा फलियां पाई गई तो आपका उत्पादन फिर से ज्यादा होगा।
तो ये सब चीजें थी दोस्तों कुछ इसकी खास बातें। तो किसान भाई ये आप जरूर हमें बताइएगा कि आप अपने क्षेत्र में लगाते हैं मूंग तो आप उसमें खाद और उर्वरक की मात्रा क्या देते हैं। अब किसान भाई हम इसकी बीज दर की बात कर लेते हैं, तो आप इसका प्रति एकड़ आप बीज दर क्या लेंगे, तो 6 से 8 किलोग्राम प्रति एकड़ आप बीज दर ले सकते हैं। लाइन टू लाइन चाहे तो सोविंग कर सकते हैं या फिर ब्रॉडकास्टिंग मेथड के द्वारा भी आप कर सकते हैं इसकी बिजाई। और दोस्तों इसके उत्पादन की बात करूं दोस्तों तो इसका उत्पादन किसान भाइयों 910 क्विंटल इसका उत्पादन देखा जाता है। क्रॉप ड्यूरेशन की बात करें दोस्तों तो आपको भी किसान भाइयों बहुत अच्छे से पता है कि मूंग की जो फसल है वो कम समय अवधि की होती है, यानी कि दोस्तों 60 से पैंसठ दिनों में इसकी कटाई आराम से हो जाती है। तो किसान भाइयों अब हम लोग आगे चलते हैं और किसान भाइयों से मिलते हैं कि उनका क्या पिछले वर्ष में अनुभव रहा इस स्टार एग्री seeds के स्टार 444 मूंग किस्म को लेके। तो आइए चलते हैं किसान भाई से मिलते हैं।
रामनेश कुशवाहा मेरा नाम है, मैं कुशीनगर ज़िले का रहने वाला हूँ। मूंग की खेती के लिए स्टार चार सौ चौवालीस बीज जो है लेकर के बोया, उसकी पैदावार बहुत अच्छी है, उसकी पत्तियाँ पीली नहीं पड़ती हैं। उसका उत्पादन जो है साढ़े आठ कुंटल के करीब देखने को मिला। फलियों की लंबाई और जो है मूंग की पैदावार बहुत अच्छी थी।
हम्म, बोलो।
यह फसल जो है साठ से पैंसठ दिन की है। इसकी फली भी गुच्छे में फलती है और वो तोड़ लेने के बाद ये इसके फसल को जो है हम लोग खाद के रूप में जो है फिर उल्टवा देते हैं और खाद के रूप में ये तैयार हो जाती है। और मूंग के बीज के अपेक्षा ये चार सौ चौवालीस जो है ना, ये अच्छी पैदावार दे रही है।
नमस्कार भैया, मैं मेरा नाम ध्रुवदेव कुशवाहा है, मैं गोरखपुर मंडल का रहने वाला हूँ। भैया मैं moong ki kheti करता हूँ। और पिछले साल मुझे कंपनी द्वारा बीज मिला था स्टार चार सौ चौवालीस और इसका एक एकड़ में नौ कुंटल बीज हुआ था। पुराने मूंग में पत्तियाँ पीली पड़ जाती थी, इस मूंग में पत्तियाँ पीली नहीं पड़ेगी, कोई इसका ये थी नहीं, बीमारी नहीं है। इसमें जो moong ki kheti है, जो फसल है इसका, उसका फलियाँ एकदम बढ़िया और लंबी होती हैं और दाने बहुत फसल फ्रेश आते हैं, बढ़िया आता है। साठ से सत्तर सत्तर दिन में फसल तैयार हो गया था और उसको फलियों को हमने तोड़ के और उसके पौधे को खेत में जुतवाई करवा दी, उसके द्वारा खाद हुआ और खेती का भी निर्माण हुआ।